Hello everyone, welcome back to my channel. और आज मैं करने वाली हूँ full face makeup using Pond's powder and Fair and Lovely cream, यानी कि मैं कोई भी foundation या फिर concealer नहीं लगाऊंगी। तो चलिए स्टार्ट करते वीडियो को और देखते हैं कि मैंने इस लुक को कैसे क्रिएट किया है। तो सबसे पहले मैं रोज़ वाटर लूँगी और इसको एक कॉटन पे डाल करके अपने पूरे फेस पे अच्छे से इसको वाइप कर लूँगी, ताकि मेरे फेस पे जो भी थोड़ा बहुत डर्ट रहे वो हट जाए और साथ ही मेरा जो स्किन है वो बिल्कुल फ्रेश हो जाए और एकदम से फ्रेश फ्रेश दिखे। तो इस तरह से मैं कॉटन पे रोज़ वाटर लेकर के अपने पूरे फेस को अच्छे से वाइप कर रही हूँ ताकि मेरा जो स्किन है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा दिखे। और अब मैं अपने फेस को सेल्फ ड्राई कर लूँगी। अब मैं अपने फेस पे एलोवेरा जेल अप्लाई करूँगी। ये एज ए प्राइमर और मॉइस्चर बहुत ही अच्छा काम करता है और साथ ही हमारे स्किन को बहुत ही ज़्यादा हेल्दी रखता है और थोड़ा बहुत जो स्किन प्रॉब्लम रहता है उसको भी ये काफ़ी जल्दी ठीक कर देता है। तो इसीलिए मैं एलोवेरा जेल यहाँ पे यूज़ कर रही हूँ और इसको अपने फिंगर में लेकर के अपने पूरे फेस में अच्छे से मसाज करते हुए अपने स्किन में एब्जॉर्ब करवा रही हूँ ताकि ये मेरे पूरे स्किन में अच्छे से एब्जॉर्ब हो जाए और मेरा जो स्किन है वो काफ़ी ज़्यादा मॉइस्चर हो जाए। और अब मैं fair and lovely cream use करूँगी। इसको मैं हल्के क्वांटिटी में पहले निकाल लूँगी और फिर अपने पूरे फेस पे इसको अच्छे से लगा करके और फिर इसको मैं स्प्रेड करूँगी। यहाँ पे मैं कोई भी foundation या फिर concealer का यूज़ नहीं कर रही हूँ, मैं बस fair and lovely cream से ही पूरे फेस को अच्छे से मेकओवर कर रही हूँ। तो इस तरह से मैं पूरे फेस में cream को अप्लाई करके अपने हाथों से इसको अच्छे से मसाज करते हुए पूरे स्किन में एब्जॉर्ब करवा लूँगी। और इस तरह से देखिए कितना अच्छा लुक आया है। और अब मैं पूरे फेस को सेट करने के लिए pond's powder का यूज करूँगी। इसको मैं एक स्पॉन्ज में लेकर के अपने पूरे फेस में पहले अच्छे से लगा लूँगी और फिर इसको उसी स्पॉन्ज की हेल्प से स्प्रेड कर लूँगी। मैं अपने आईलिड्स पे भी पाउडर को अप्लाई करूँगी ताकि हमारा जो फेस है वो पूरा इक्वल दिखे। और इस तरह से हमें पूरे फेस में पाउडर को अच्छे से स्प्रेड कर लेना है और ब्लेंड कर लेना है ताकि पूरा फेस जो है वो इक्वल दिखे। और अब मैं सेम पाउडर अपने नेक पे भी यूज़ करूँगी और नेक पे भी अच्छे से लगा लूँगी ताकि मेरा फेस और नेक दोनों इक्वल दिखे।
लिप्स को मॉइस्चर करने के लिए मैं लिप बाम लगाऊंगी ताकि मेरा जो लिप्स है वो मॉइस्चर हो जाए और कहीं से भी क्रैक ना रहे लिप्स में। अब मैं आईब्राउ फिल करने के लिए एक आई शैडो पैलेट में से ब्लैक कलर का शेड लूँगी और उसको ब्रश की हेल्प से मैं अपने आईब्राउज को शेप करूँगी और उसको फिलअप करूँगी। बहुत ज़्यादा डार्क नहीं करना है, इसलिए मैं बहुत ही हल्के हाथों से इसको फिलअप कर रही हूँ ताकि एक नेचुरल सा लुक आए और बहुत ज़्यादा हेवी ना लगे। बस हल्का हल्का करना है, जहाँ जहाँ पे हमें थोड़ा बहुत गैप लगे वहाँ पे फिलअप कर लेना है इस तरह से जैसे मैं कर रही हूँ। और ये देखिए कितना एक अच्छा नेचुरल लुक आया है। और अब मैं काजल अप्लाई करूँगी। काजल मैं बस लोअर वाटर लाइन में ही अप्लाई करूँगी और एक पल, पतला सा लाइन ड्रॉ करूँगी। बहुत ज़्यादा हेवी काजल नहीं यूज़ करना है। और फिर उसी काजल से मैं अपने वाटर लाइन के नीचे हल्का हल्का सा स्मज करके लगा लूँगी ताकि एक स्मोकी सा इफ़ेक्ट आए और हमारा जो आँख है वो बहुत ही ज़्यादा बड़ा और ख़ूबसूरत दिखे। और अब मैं आईलाइनर यूज़ करूँगी। आईलाइनर के लिए हमें एक पहले पतला सा लाइन ड्रॉ करना है और फिर उसी लाइन के शेप से उसको हल्का सा थिक या फिर जैसा हमें रखना है मीडियम, उस शेप में हमें इसे लाइन को ड्रॉ करना है। तो इस तरह से मैंने अपने दोनों आइज़ में जो है आईलाइनर को अप्लाई कर लिया है और बहुत ही पेशेंस के साथ आपको लगाना है, क्योंकि अगर थोड़ा बहुत भी हम हड़बड़ी करें तो जो पूरा जो लाइन है वो बिगड़ सकता है। तो इसीलिए बहुत ही हल्के हाथों से इसको ध्यान से लाइन को ड्रॉ करना है। और अब मैं मस्कारा यूज़ करूँगी। तो मस्कारा को आई लैशेस में अच्छे से कोट करना है ताकि हमारा जो आई लैशेस है वो थिक दिखे और जो हमारा I look है वो काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। और साथ ही मैं लोअर आई लैशेस में भी मस्कारा को अप्लाई करूँगी। तो इस तरह से मैं दोनों आँखों में अपने मस्कारा को अप्लाई कर ली हूँ। और अब मैं ब्लश अप्लाई करूँगी। ब्लश को बहुत ज़्यादा नहीं पहले ही अप्लाई करना है, उसको हल्का हल्का लेकर के और फिर ब्लेंड करते हुए उसको अच्छे से अप्लाई करना है और धीरे धीरे उसका कलर लाना है। और अब फाइनली मैं लिपस्टिक लगा रही हूँ। तो इस तरह से हमें अच्छे से लिपस्टिक को लगा लेना है।
सो, मैंने लिपस्टिक अप्लाई कर लिया है। सो गाइस, ये रहा मेरा फाइनल लुक। आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। साथ ही अगर आपको मेरा ये वीडियो अच्छा लगा तो प्लीज़ इस वीडियो को एक लाइक कर दीजिएगा और अगर आप मेरे चैनल पर नए हो तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।